प्रिश्वाद के इस खंड में हम बात करेंगे चक्रवातिय तुफानों की और उनके नामा करन की तो आएए देखते हैं चक्रवातिय तुफान और उनके नामा करन चक्रवातों के नामा करन से पहले आए हम जानते हैं चक्रवातों के बारे में चक्रवात के दो प्रकार होते हैं एक शितोष निकटी बंदिय चक्रवात और दूसरा होता है उस निकटी बंदिय चक्रवात तो जैसा कि हम सब भी जानते हैं कि पूरी धर्ती को अलग-अलग क्लाइमेटिक जोन्स में बाटा गया है जिसमें 0 डिक्री जहां पर विश्वत रेखा है जिसे भी एक्वेटर कहते हैं उससे सारह 33 डिक्री उत्तर और सारह 33 डिक्री दक्षिन जो खेतर होता है, उसके बीच का खेतर होता है वो उस्निकटिबंधिय क्षेतर में आता है क्योंकि यहाँ पर सूरी की किरने सीधी परती है विशेश्था 0 डिक्री से लेकर सारह 33 डिक्री जो का खेतर है उत्तर और दक्षिन सारे तेज़ डिगरी पे अट्रॉपिक ऑफ कैंसर जिसे करग रेखा कहते हैं जो कि भारत के बीचों भी इस से गुजरती है और दूसरा सारे तेज़ डिगरी दक्षिन में मगर रेखा तो इन छेतरों के बीच सबसे अधिक प्रभावी होता है यह चक्रवात और यह सबसे ज़्यादा तबाही लाने वाला चक्रवात माना जाता है उसनिकटी बंदिये चक्रवात तो आईए हम देखते हैं कि इसकी उत्पत्ती कैसे होती है फॉर्म कैसे होता है यह तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हवाएं जो होती है वो हमेशा उच दाब से निम्न दाब की ओर चलती है हाई प्रेशर बेल्ट से लो प्रेशर बेल्ट की तरफ चलती है तो समुद्र के किसी भी इलाके में किसी भी क्षेतर में जहां पे टेंपरेचर बढ़ जाता है सबसे ज़्यादा टेंपरेचर होता है वहाँ पे हवाईं गरम होकर उपर उठने लगती है और वहाँ पे low pressure build create हो जाता है तो उसको cover करने के लिए उसको उस पे आने के लिए उस तरफ उच वायुदाव से हवाईं वहाँ पे चलने लगती है उस जगा को घेरने के लिए और उसको cover करने के लिए और इस वज़ा से और दूसरी तरफ ये हवाएं सीधी रेखाओं में नहीं चलती है ये चक्री होती है क्योंकि हम जानते हैं कि कौरियॉलिस फोर्स होता है जिसकी वज़ा से जो फैरल का नियम है उसके हिसाब से जो हवाएं विस्वत रेखा क्रॉस करके उतरी गुलार्द में जाती है और जो विस्वत रेखा क्रॉस करके जो दक्षनी गुलार्द में जाती है वो नेचुरली अपने बाई और मुड जा होता है जहां पर सबसे कम वायुदाब होता है उसे हम चक्रवातों का चक्रवातों की आँख कहते हैं जिसे हम आई of cyclone कहते हैं तो वह एक vacuum होता है जहां पर वातावरन बिल्कुल शान्त होता है, मौसम बिल्कुल शान्त होता है, जबकि उसके चारों तरफ बहुत-बहुत तेजी से हवाएं चलने लगती हैं, इसकी वज़़से चक्रवातों का रिर्वान होता है, चक्रवात को अगर हम देखें, सिंपल टर्म में, तो एक तेज हवाओं का घुर्णन है और हवाओं का चक्रिय गमन है, जिसे हम चक्रवात कहते हैं, तो अब आएए इनके देखते हैं, जो उसने कटिबंधिये चक्रवात है, उनके स्थानिये नाम क्या-क्या है, भारत में जो भी होता है, उसे चक्रवात या एक लोन कहते हैं, जो भी हिंद महाज आगरिने नोशन में होता है, उस्टेलिया के उत्तर पश्चमी तटपे जो इसी को विली-विली के नाम से जानते हैं, दक्षिन चीन सागर, चाइना और जपैन में इसे हम टाइफून के नाम से जानते हैं, मध्य अमेरिका और केरेबियन घाटी में जो होता है, केरेबियन दूइपियर समूह में, वहाँ पे इसे हरीकेन के नाम से जानते हैं, जो की Northern Atlantic Ocean का अक्षेत्र है, वहीं Pacific Ocean में जो पश्चमी हिस्सा है, मध्य अमेरिका का, मेक्सिको का, और दक्षिन, जो United States का जो Southern Part है, वहाँ पे उसके पश्चमी तटो पे जो होता है उसे टॉर्नेडो कहते हैं, तो ये इनके स्थानिये नाम है, अब इनका नामा करण कैसे होता है, उसको हम देखते हैं, तो सबसे पहले जो नामा करण सुरू हुआ, वो 1953 से हुआ, United States Weather Bureau और World Meteorological Organization के द्वारा, ये शुरुआत में इनसानों के नाम पे रखते थे, जैसे कि ऑस्चेलिया में corrupt politicians के नाम पे रखा जाता था, और जो US होता था, वहाँ पे लड़कियों के नाम पे, जैसे Katrina, Maria, ये सारे नाम रखे जाते थे, सबसे पहले उसके बाद जो regular basis पे और 1964 में इसके स्थाप, जब National Hurricane Center के स्थापना होती है, Miami में और Miami, Florida में, तब से continuously इसका नाम रखा जाने लगा, लेकिन तब तक 2004 तक जो हमारे उत्तरी हिंद महासागर के तुफानों का कोई नाम नहीं रखा जाता था, इसकी जो खास वज़ा थी, वो ये थी कि यहाँ पे different tribes रहते हैं, different species के लोग रहते हैं, अलग-अलग जातिया रहती हैं, काफी सांस्कृतिक विभिनिताएं हैं, तो नाम का कोई गलत प्रभावना परे, नाम से किसी को कोई धार्मिक या जो खेत्रिये भावनाएं आहत ना हो, सांस्कृतिक भावनाएं आहत ना हो, इसलिए यहाँ पर तब तक नाम नहीं रखा जाता था, 2004 में जब यह कहा गया कि सभी देश अपने अपने छेत्र के हिसाब से तुफ़ानों का नाम रख सकते हैं, जैसा कि नेसनल हरीकेन सेंटर के द्वारा कहा गया और WMO के द्वारा, तब से भारत, पाकिस्तान, बंगलादेश, मालदीप, म्यामार, ओमान, स्रिलंका और थाइलेंड, यह आठ देश मिलकर अपने छेत्र में होने वाले जो तुफ़ान हैं या होने वाले हैं, उनका नाम, उनके नामों की सुची ही नोगों ने बनाई, और 2004 से 2020 तक का जो लिस्ट जो टोटल 64 नेम्स थे, 64 नाम थे, यही नाम 2020 तक उप्योग हुआ है, जैसा कि बंगलादेश ने आठ नाम दिये, जिसमें ओनिल, अगनी, निशा, गिरी, हैलन, छापला, ओक्ची, फानी, इंडिया ने जो नाम दिये थे, उसमें अगनी, आकाश, बिजली, जल, लहर, मेग, सागर, वायू, इसी तरह हम देखेंगे तो मालदिव्स, म्यामार, ओमान, पाकिस्तान, स्रिलंका, थाइलेंड, सभी ने आठाट नाम दिये थे, और इनका जो क्रम था, वो पहला तुफान, जैसे बंगलादेश ने जो नाम दिया, उस नाम से होगा, क्योंकि alphabetical order में बंगलादेश का नाम पहले आता है, तो इसलिए बंगलादेश पहले था, उसके बाद इंडिया का दिया हुआ नाम आएगा, उसके बाद मालदिव्स का दिया हुआ नाम आएगा, जैसा अंग्रेजी के alphabet के हिसाब से जो नाम पहले आएगा, जिस country का नाम वही नाम रोटेट होता रहता था, तो एक सीरीज में पहले ओनिल, फिर अगनी, फिर हिबारू, फिर प्यार, फिर बाज, फिर फानुस, माला, मुकडा, फिर दूसरी तरफ से ओगनी, आकाश, इस तरह से ये चक्र चलता था, इस तरह से ये क्रम नामों का चलता था, 2020 से फिर एक नई सुची जारी हुई है, जिसमें और भी देश जुड़ गये हैं, इसमें ओमान जुरा है, कतर जुरा है, सौधी एरेबिया जुरा है, UAE और यमिन, ये देश जुरे हैं, और इन सभी ने तेरह तेरह नाम दिये हैं, जिसे अभी हाल में हमने देखा, निसर् पहुची थी, तो ये सभी नाम अभी चल रहे हैं, अभी जो तुफान आएगा, उसका नाम निवर होगा, जिसे इरान ने दिया है, और इस तरह हम देख सकते हैं, कि आने वाले सभी तुफानों का नाम, यहाँ पे हम आसानी से देख सकते हैं, और हम लोग पता कर सकते हैं, कि अभी जो इसके बाद उफान आएगा उसका नाम क्या होगा अब हम देखते हैं उसनिकटी बंधिये चक्रवातों के नामाकरन से जुरी ही संस्थाएं तो कुछ संस्थाएं बनी जो की उनके नामाकरन से संबंधित थी नौर्थ अट्लांटिक में जो तुफान आएगा जो नौर्धर्न हमिस्फेर में है उत्री गुलार्द में उसका जो नामाकरन सेंटर है वो युनाइटिट स्टेट्स नेशनल हरीकेन सेंटर करेगा और तुफान का जो एरिया होगा वो एक्वेटर नौर्थ वार्थ यूर्वेपियन एंड एक आफरिकन अत्लांटिक कोस्ट्स 140 डिग्री वेस्ट मतलब 140 degree waste देशांतर के तरफ जो भी तुफान आएगा उसका नाम North Atlantic में जो भी तुफान आएगा उसका नाम United States National Hurricane Center देगा उसी तरह Central Pacific में जो तुफान आएगा उसका नामा करण जो करेगा वो United States Central Pacific Hurricane Center करेगा उसका area decided है कि वो वहाँ से ले 140 degree पश्चमी देशांतर तक करेंगे और 140 degree पश्चमी देशांतर से 180 degree पश्चमी देशांतर तक जो नामा करण करेगा वो अलग तरीके का होगा Western Pacific में जो तुफान आएगे उसका नामा करण करेगा Japan Meteorological Agency Northern Indian Ocean में जो नाम रखेगा वो Indian Meteorological Department रखेगा और जो रखता आ रहा है उसी तरह हम देख लेते हैं दक्षनी गुलार्थ में भी अलग-अलग institutions है जो इनके नामों से इनके नामा करण से संबंधित है अब हम देखते हैं उसी तरह से उत्तरी Atlantic उश्णिकटिबंधिये चक्रवातों के नाम अभी हमने देखा कि इंडिये नोशन में जो नौधरन इंडिये नोशन है वहाँ पर जो तुफान आएंगे उसका नाम कैसे रखा जाएगा अब हम देखते हैं Atlantic में जो तुफान आएंगे उसका नाम का लिस्ट हम देखते हैं 2019 में जो नाम का लिस्ट है उसमें हम देखेंगे कि Andrea है, Barry है, Chantal है, Dorian है, Erin है तो यह सारे नाम 2019 में थे फिर वो नाम change हो गया है 2020 में जो नाम रखे जाएंगे जो नाम सारे तुफानों के वो यह लिस्ट है और इसमें आप देखेंगे कि अभी हमने पहले देखा कि जो भारत और बाकी एशियन देशों ने जो नामा करन किया था उसमें कंट्री का नाम alphabetical order में था जिस कंट्री का नाम alphabetical order में पहले आएगा उसका नाम पहले होगा यहाँ पे नाम के हिसाब से alphabetical order है जो नाम alphabetical order में पहले आएगा जैसे ए पहले आया फिर एंड्रिया पहले आया बैरी आया चैन्टल आया उस तरह से यह नाम दिये गए नामों का alphabetical order में इसके नाम आते हैं तो यहाँ हम देख सकते हैं कि 2019 से लेकर 2021 तक के तुफानों का लिस्ट यहाँ पे है जो कि उत्रिया अट्लांटिक ओशनिकटी बंदिये खेतर में आएंगे उसी तरह प्रशांत महाशागर और में जो Eastern Pacific में जो आएगा Eastern Pacific Ocean में जो तुफान आएगा उसके यह सारे नाम है 2019 में यह सारे नाम थे 2020 में यह सारे नाम है जो आने वाले तुफान है 2021 में उनके यह सारे नाम आप लिस्ट में देख सकते हैं उसी तरह पश्मी प्रसांद महासागर में है और इस तरह जो पश्मी प्रसांद महासागर के जो तुफानों का नाम रखा जाता है वो इन कंट्रीज के त्वारा रखा जाता है जिसमें कमबोडिया है चाइना है नॉर्थ कोरिया होंग कॉंग जिपैन लाओस मकाव मलेशिया Micronesia, Philippines, South Korea Thailand, US और Vietnam, तो जो भी देश उस तुफान से प्रुभावित हो सकता है उस छेतर से वो सारे देश authorized हैं उनका नाम देने के लिए और उस तरह से इनका नामाकरण होता है, तो दोस्तों इस तरह से हमने देखा कि चकरवातों के नाम कैसे रखे जाते हैं और कौन-कौन से देश और इंस्टिूशन इसमें शामिल होता है, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें शेर करें और बेल आइकन्स को जरूर दपाएं तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ